So hey guys, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे हम लोग pi network के KYC and mainnet checklist regarding काफ़ी सारे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे टाइम डेडलाइन के बारे में। अगर अभी तक आपने KYC या मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट नहीं किया है तो pi network के ऊपर आपको जो है एक डेडलाइन भी शो होता है, तो इसके रिगार्डिंग हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। इसके साथ साथ KYC के कुछ लेटेस्ट अपडेट और मेननेट चेकलिस्ट के लास्ट स्टेप अपडेट के बारे में भी हम लोग जानने वाले हैं। सो वीडियो ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप करें अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं डेडलाइन के बारे में। देखो अभी जो है pi network का ग्रेस पीरियड चल रहा है KYC and mainnet checklist का। ग्रेस पीरियड यानी कि 6 महीने का टाइम सभी लोगों को दिया गया है ताकि वो अपने KYC and mainnet checklist को कंप्लीट कर ले। अगर ये 6 महीने के अंदर आप ये दोनों प्रोसेस कंप्लीट नहीं करते हो तो जितना भी pi आपने माइन कर रखा है वो आप हमेशा के लिए खो दोगे। मैं आप लोगों को दोनों प्रोसेस का लास्ट डेट भी बता देता हूँ। बेसिकली अगर आप एलिजिबल हो KYC के लिए तो KYC का जो लास्ट डेट है वो है 30 सितंबर 2024 तक। यानी कि अगर अभी आपको KYC का ऑप्शन मिल रहा है तो आपको 30 सितंबर 2024 से पहले अपना KYC को कंप्लीट करना पड़ेगा। वहीं पे अगर हम लोग मेननेट चेकलिस्ट के बारे में बात करें तो उसका लास्ट डेट है 31 दिसंबर 2024 का। ओवरऑल अगर कहें तो 31 दिसंबर तक KYC और मेननेट चेकलिस्ट ये दोनों प्रोसेस को हमें डेफिनेटली कंप्लीट करना ही है। आप में से जितने भी लोगों का ये दोनों में से कोई भी प्रोसेस अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है तो उनका pi network के एप्लीकेशन पे डैशबोर्ड पे ही जो सबसे ऊपर टाइम काउंटडाउन देखने को मिल रहा होगा, राइट। अगर आपका KYC complete नहीं हुआ है तो KYC का टाइम आपको देखने को मिलेगा और अगर आपने मेननेट चेकलिस्ट नहीं किया है तो उसका भी टाइम आपको देखने को मिल जाएगा। जो टाइम पीरियड आपको वहां पे दिखेगा उस टाइम से पहले आपको डेफिनेटली वो प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। मैं आप लोग को बता दूं सभी लोगों के लिए ये ग्रेस पीरियड एप्लीकेबल नहीं है, यानी कि जितने भी लोग अभी तक KYC या मेननेट माइग्रेशन के लिए एलिजिबल नहीं है तो उनके लिए टाइम का जो काउंटडाउन है वो पाउस किया गया है। ये आप खुद भी चेक कर सकते हो। बेसिकली pi network के ऊपर डैशबोर्ड में अगर टाइम के पास में पाउस लिखा हुआ है that means कि आपका जो ग्रेस पीरियड वो पाउस किया गया है। बट अगर वहाँ पे टाइम का काउंटडाउन कंटिन्यू है तो आपको डेफिनेटली उस टाइम पीरियड के अंदर जो है वो प्रोसेस कंप्लीट करना ही पड़ेगा। pi network में कैसे हम KYC complete कर सकते हैं और कैसे मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट कर सकते हैं, ये दोनों प्रोसेस का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके चेक कर लेना और अपना प्रोसेस जो है डेफिनेटली अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लेना। ओके, तो ये था टाइम डेडलाइन के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन। अभी हम लोग KYC के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करते हैं। देखो जितने भी लोगों को अभी तक KYC का स्लॉट नहीं मिला है उनको 30 डेज तक कम से कम माइन करना पड़ेगा, तभी वो KYC के लिए एलिजिबल होंगे और उनको KYC का ऑप्शन मिलने वाले हैं। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने KYC तो कंप्लीट कर लिया है लेकिन KYC का रिजल्ट अभी तक जो है पास नहीं हुआ है, राइट। तो मैं आप लोग को बता दूं KYC result आपका तभी पास होगा जब आप मेननेट चेकलिस्ट के बाकी स्टेप्स को कंप्लीट कर लोगे, ठीक है। तो जैसे ही आप KYC के लिए अप्लाई कर देते हो उसके बाद आपको simply mainnet checklist open कर लेना है और वहाँ पे जितने भी प्रोसेस है जैसे pi ब्राउजर इंस्टॉल करना, वॉलेट क्रिएट करना, वॉलेट कंफर्म करना, लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन करना, अकाउंट को सिक्योर करना, then acknowledgement sign करना, ये सभी स्टेप आपको डेफिनेटली कंप्लीट कर लेना है, तभी जाकर के आपका KYC जो है पास होने वाला है। एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, KYC के लिए अप्लाई करने के बाद आपको mainnet checklist का नंबर 6 स्टेप तक कंप्लीट करना है, तभी आपका KYC पास होगा या आपका KYC result आएगा। mainnet checklist में नंबर 7 स्टेप पे रहता है KYC apply करने का ऑप्शन, ठीक है। तो जैसे ही आप KYC apply कर देते हो और वो पास होने के बाद ऑटोमेटिकली आपका 8 नंबर स्टेप कंप्लीट होगा। एंड सबसे लास्ट वाला स्टेप जो है migrate to mainnet, ये भी ऑटोमेटिकली कंप्लीट होने वाला है pi कोर टीम के तरफ से। तो ओवरऑल अगर कहें तो mainnet checklist के 7 स्टेप तक आपको अच्छे तरीके से सभी स्टेप कंप्लीट कर लेने हैं। उसके बाद में जो स्टेप है 8 नंबर और 9 नंबर पे ये ऑटोमेटिकली कंप्लीट होते हैं। KYC apply करने के बाद यूजुअली 3 दिन के अंदर आपका 8 नंबर स्टेप यानी कि KYC result वाला स्टेप कंप्लीट हो जाता है और लास्ट वाला स्टेप जो है वो कंप्लीट होने में यूजुअली 15 से 20 दिन तक का टाइम लगता है, क्योंकि लास्ट स्टेप माइग्रेशन क्यू के हिसाब से होते हैं और ये ऑटोमेटिक के साथ साथ मैनुअली भी किए जाते हैं। तो डेफिनेटली आपको लास्ट स्टेप के लिए 15 से 20 दिन तक वेट करना पड़ेगा। एंड कई बार सिस्टम फॉल्ट के वजह से ये टाइम और भी ज़्यादा लगते हैं। आपने कुछ मिस्टेक किया है या फिर सिस्टम फॉल्ट के वजह से आपका लास्ट स्टेप पेंडिंग है, ये आप खुद भी पता लगा सकते हो। इसके लिए mainnet checklist ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको जो टाइम का काउंटडाउन दिखता है, ठीक है, अगर वो पाउस किया हुआ है इसका मतलब है कि सिस्टम फॉल्ट की वजह से आपका लास्ट स्टेप पेंडिंग है। ऐसे में migrate to mainnet वाला स्टेप कंप्लीट होने में अगर 15 से 20 दिन हो गए हैं या फिर उससे भी ज़्यादा टाइम लग रहे हैं तो आपको वेट करना है, डेफिनेटली आपका लास्ट स्टेप जो है कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो ये था mainnet checklist regarding latest update. अभी मैं माइग्रेशन प्रोसेस रिगार्डिंग आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो कि आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है। देखो, जो pi हम माइन करते हैं वो pi network के एप्लीकेशन के सबसे ऊपर हमें देखने को मिलता है, राइट। लेकिन वो pi को हम डायरेक्टली सेल नहीं कर सकते हैं या फिर उसको डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हैं। उसके लिए हमें दो प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ता है। पहला है KYC, दूसरा है mainnet checklist. Mainnet checklist का जब लास्ट स्टेप कंप्लीट हो जाता है यानी कि migrate to mainnet वाला स्टेप कंप्लीट हो जाता है, तब हमारे pi जो है हमारे वॉलेट में ट्रांसफर कर दिए जाते हैं, जो वॉलेट हमने mainnet checklist पे कंफर्म किया था, राइट। एंड जब वो pi हमारे वॉलेट पे ट्रांसफर होता है तब भी हम उसको डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें वो pi को पहले अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर करना होता है। जो pi आपके अवेलेबल बैलेंस पे रहेंगे आप केवल उसी को डायरेक्टली सेल कर सकते हो या फिर यूज़ कर सकते हो आने वाले टाइम पे। देखो, pi वॉलेट में ट्रांसफर होने के बाद अगर आप हिस्ट्री के नीचे देखोगे तो आपको आपके लॉक्ड pi और अनलॉक pi दोनों pi दिख जाते हैं, राइट। मैं आप लोगों को शॉर्ट में बता देता हूं कि कैसे आपको अवेलेबल बैलेंस में ट्रांसफर करना है। जो अनलॉक pi है उसको बेसिकली आप वॉलेट में ट्रांसफर होने के 14 दिन बाद जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर सकते हो। और जो लॉक्ड pi है तो उसको आपने जितने भी दिन के लिए लॉक कर रखा होगा उसके बाद ही आप उसको अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। आपने कितना दिन के लिए लॉक किया है ये आप खुद भी पता लगा सकते हो। बेसिकली वो बैलेंस पे आपको क्लिक करना है तो वहाँ पे लॉक्ड अनटिल का एक डेट दिख जाएगा। जो डेट आपको वहाँ पे दिखेगा उस डेट के बाद ही आप अपने लॉक बैलेंस को भी जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर सकते हो।
कैसे अवेलेबल बैलेंस में ट्रांसफर करते हैं, इसका रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके चेक कर लेना। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को माइग्रेशन प्रोसेस के बारे में भी पता चल चुका है। ऑलराइट, अभी हम लोग बात करते हैं pi network के ओपन मेननेट लॉन्च डेट के बारे में। हम सभी को पता है कि pi का मेननेट ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, लेकिन अभी तक pi का ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ है, यानी कि pi जो है किसी भी एक्सचेंजेस पे अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है, इसका ऑफिशियल कोई भी वैल्यू अभी तक नहीं है। तो आप सबके मन पे ये क्वेश्चन जरूर होगा कि कब तक जो है pi का ओपन मेननेट लॉन्च हो सकता है। देखो, इसका आंसर बिल्कुल सिंपल है, जब तक सभी लोगों का KYC and mainnet migration complete नहीं हो जाता है तब तक जो है pi का ओपन मेननेट लॉन्च नहीं होगा। अगर बात करें ग्रेस पीरियड का, तो यहाँ पे दिसंबर 31 तक का टाइम दिया गया है KYC और माइग्रेशन कंप्लीट करने का, राइट। इससे इतना तो जरूर पता चल जाता है कि इस साल में जो है pi का ओपन मेननेट लॉन्च नहीं होगा। हो सकता है 2025 के स्टार्टिंग पे या फिर मिडिल पे जो है ओपन मेननेट लॉन्च हो जाए और pi एक्सचेंजेस में भी लिस्ट हो जाए। आप लोग देख ही रहे होंगे KYC migration process को छोड़ के भी pi और भी कई सारे प्रोजेक्ट पे बैकएंड पे काम कर रहे हैं, जैसे नए नए इवेंट हो गया, हैकाथन इवेंट हो गया, फायर साइट फोरम हो गया, उसके बाद डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस को बिल्ड करना, ये सभी काम जो है अभी बैकएंड पे चल रहे हैं pi कोर टीम की तरफ से, राइट। ओवरऑल pi का यूज केस अच्छे तरीके से जब बिल्डअप हो जाएंगे तो pi का ओपन मेननेट भी लॉन्च हो जाएंगे। बिना यूज केस के अगर pi का ओपन मेननेट लॉन्च होता है, एक्सचेंजेस पे लिस्टिंग होता है, तो लोग डेफिनेटली अपने pi coin को सेल करके विड्रॉ कर लेंगे, राइट। इसमें क्या होगा, इसमें इतना साल का जो मेहनत था pi कोर टीम का, ये पूरा प्रोजेक्ट जो है फ्लॉप हो जाएगा, उनका मेहनत भी बेकार हो जाएगा, राइट। एंड यही मेन रीजन है कि अब तक pi का ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ है। गाइस, आपको क्या लगता है pi का ओपन मेननेट कब लॉन्च होने वाला है, ये आप डेफिनेटली कमेंट पे जरूर बताना। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। pi network के बारे में कुछ भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट में जरूर पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। एंड डेफिनेटली मैंने pi के रिगार्डिंग सभी टाइप के वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाओगे, pi network का प्लेलिस्ट पे आपको सभी टाइप के वीडियोस मिल जाएंगे जो आप देख सकते हो। ऑल्सो स्क्रीन पे भी आपको pi का प्लेलिस्ट शो हो रहा है, वहां से भी जाके वीडियोस को देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।